अतिती देवो भवव एक वक्त वो था जब लोग महमान को भगवान का रूप मानते थे भगवान की तरहां महमान के खान पान का विशेश ध्यान रखा जाता था उसकी खातिरदारी में पूरा परिवार जुट जाया करता था और लोग अपने आपको भगवान मानते थे कि चलो कोई हमारे खर में महमान बन कर आया है परन्तो आज के लोगों की मानसिक्ता का अंदाजा आप अतिती तुम कब जाओगे जैसी फिल्मों से लगा सकते हैं खैर आज पुखराज आपको एक बहुत पुरानी मगर दिल्चस्प प्रथा के बारे में बताता है दोस्तो पुराने वक्तों में जब बिजली नहीं हुआ करती थी तब महिलाएं चौका चुला सूरज धलने से पहले कर लिया करती थी कहते हैं रोटियां बनाने के बाद यदि तवे पर चिंगारियों के रूप में छोटे छोटे प्रकाश पुंज जलते रह जाते थे तो उसे हस्ता हुआ तवा माना जाता था और माननेता ये थी कि घर में महमान आने वाला है और ये संकेत देखते ही और ते पांच-छे ज्यादा रोटियां बना लिया करती थी कि महमान को खिलाई जा सकें स्त्रियां अकसर मजा करती थी कि तवे अगर बच्चों के मामा आ रही है तो तु यूँ हसता रहे और अगर बुआ आ रही है तो हसना बन कर दे और दोस्तों हैरानी की बात ये है कि अक्सर ये क्यास ठीक हुआ करते थे आटे के पेडे का गिरना, कववे का बोलना भी महमान आने का सूचक है पता नहीं दोस्तों वो महमान वो रौन के कहां चली गई है जिनसे आंगनों में महफिलें सजा करती थी